Hii guys, welcome back to Know and Learn with Ayush. आज हम बात करेंगे अंटार्कटिका के Landforms की। लेकिन अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि हमारी अगली वीडियो होगी अंटार्कटिक रिसर्च स्टेशंस पे। इसके अलावा अंटार्कटिक रिसर्च स्टेशंस के बाद हमारी अगली जो वीडियो होगी वो होगी इंडियन एक्सपेडिशन टू अंटार्कटिका। इसलिए आप दोनों वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर दें, इसलिए सब्सक्राइब करें Know and Learn with Ayush को, बेल आइकन को प्रेस करें। इसके अलावा जो लोग डिस्कवरी ऑफ अंटार्कटिका नहीं देखे हैं तो पहले डिस्कवरी ऑफ अंटार्कटिका देखें, क्योंकि उसमें मैंने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है। ये भले ही छोटा है लेकिन इंफॉर्मेटिव है। वीडियो में मैंने काफ़ी कुछ बताया है, जैसे कि लोगों को ये पता कैसे चला कि अंटार्कटिका एग्जिस्ट करता है, पक्का हुआ कैसे कि अंटार्कटिका वाकई एक कॉन्टिनेंट है और वो एग्जिस्ट करता है, कौन से व्यक्ति है जिन्हों जो अंटार्कटिक सर्कल को क्रॉस करने वाले पहले व्यक्ति थे, और भी बहुत कुछ मैंने इस छोटे से वीडियो में डिस्कस किया है। इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक को क्लिक कीजिए और उस वीडियो को यानी कि डिस्कवरी ऑफ अंटार्कटिका को पूरा देखिए। जो लोग डिस्कवरी ऑफ अंटार्कटिका को देख चुके हैं उनके लिए Landforms of Antarctica शुरू होता है। अगर हमारे मन में जब भी अंटार्कटिका का ख्याल आएगा, हमारे दिमाग में एक ऐसी पिक्चर क्रिएट हो जाती है जो कि बताती है कि एक कॉन्टिनेंट है पूरी तरह से बर्फ से ढका हुआ है। वैसे ये बात तो पूरी तरह से सही है, लेकिन क्या वाकई में ये बात पूरी तरह से सही है? जी नहीं। अंटार्कटिका पूरी तरह से बर्फ से तो कवर नहीं है, लेकिन वो अट्ठानवे फीसदी तक का जो हिस्सा है अंटार्कटिका का वो बर्फ से ढका हुआ है। अंटार्कटिका डेढ़ किलोमीटर मोटी बर्फ से ढका है। अंटार्कटिका सबसे ठंडा होने के साथ साथ सबसे सूखा और सबसे ऊंचा कॉन्टिनेंट है। ये सी लेवल से दो किलोमीटर ऊपर है। अंटार्कटिका पूरी दुनिया की नब्बे फीसदी तक की बर्फ़ को अपने अंदर समेटे है। इसके अलावा अगर ये सारी बर्फ़ पिघल जाए फिर मीठे पानी की यहाँ अंटार्कटिका में कितनी मौजूदगी है तो वो है पूरी दुनिया में सत्तर फीसदी तक। अंटार्कटिका के दो हिस्से हैं, एक है लेसर अंटार्कटिका और दूसरा है ग्रेटर अंटार्कटिका। लेसर अंटार्कटिका जो कि अंटार्कटिका का वेस्टर्न पार्ट है और वो छोटा है, वो अंटार्कटिक पेनिनसुला भी कहलाता है। अगर आप पेनिनसुला नहीं जानते हैं, मैं आपको बता दूं, पेनिनसुला एक ज़मीन का हिस्सा होती है जो तीन तरफ से पानी से और एक तरफ से ज़मीन से घिरी हुई होती है। तो ये जो अंटार्कटिक पेनिनसुला है, पश्चिम से पैसिफिक ओशियन, उत्तर से वेडल सी, दक्षिण से रॉस सी और पूरब में ग्रेटर अंटार्कटिका से कवर्ड है। अंटार्कटिका के ये दो टुकड़े हुए वेडल सी और रॉस सी की वजह से कि लगभग बांट ही दिया है। इसके अलावा इन दोनों हिस्सों को पूरी तरह से बांटा है ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन्स ने।
विंसन मैसिव अंटार्कटिका का सबसे ऊँचा पहाड़ है। सी लेवल से 5140 मीटर ऊपर है। ये एल्सवॉर्थ लैंड में मौजूद है, जो कि लेसर अंटार्कटिका में मौजूद है। हम अगर ईस्टर्न अंटार्कटिका के सबसे हाईएस्ट पॉइंट की बात करें तो वो है किर्कपैट्रिक। इसकी ऊंचाई है 4528 मीटर सी लेवल से। ट्रांस अंटार्कटिक माउंटेन्स का हिस्सा है। रॉस सी में जो आइलैंड्स हैं, उन्हें रॉस आइलैंड्स कहा जाता है। इसी में माउंट एरेबस मौजूद है, जो कि अंटार्कटिका का सबसे ऊँचा दूसरा सक्रिय ज्वालामुखी है। माउंट सिडली अंटार्कटिका का सबसे ऊँचा ज्वालामुखी है। जो साउथ पोल है, वो साउथ पोल प्लेट्यू में मौजूद है। South pole plateau sea level से 2785 मीटर अबव है। अंटार्कटिका में करीब 70 झीलें डिस्कवर की जा चुकी हैं। इन सब में सबसे बड़ी है लेक वोस्टॉक। अंटार्कटिका के इन दोनों हिस्सों का मौसम लगभग एक जैसा ही रहता है। मैंने अभी तक आपको जो लेसर अंटार्कटिका की बाउंड्रीज बता दी, लेकिन ग्रेटर अंटार्कटिका की बाउंड्रीज नहीं बताई है। ग्रेटर अंटार्कटिका की बाउंड्रीज है पश्चिम में लेसर अंटार्कटिका, उत्तर में अटलांटिक महासागर, पूरब में सदर्न ओशियन, दक्षिण में Pacific Ocean. South pole plateau के अलावा क्वीन माउड लैंड भी एक प्लेट्यू है। ये एक कोस्टल एरिया है। इस वीडियो का टॉपिक ख़त्म होता है। इसी के साथ हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो पे। इसका टाइटल होगा अंटार्कटिक रिसर्च स्टेशंस। इसलिए तब तक के लिए बाय बाय।